नमस्कार मित्रों, आज हम बात करेंगे जन्म कुंडली में बनने वाले एक ऐसे योग के बारे में, ये योग जिस जातक की जन्म कुंडली में होता है, उस जातक के चाहने वालों से जलने वाले अत्यादिक होते हैं, मित्रों उस व्यक्ति के दूस्मन अत्यादिक होते हैं, म सबीका अच्छा करता है उसी के साथ हमेशा बूरा होता है कुछ लोग टोने टोटके करवाते हैं तो कुछ अपने जो भी पैत्रे होते हैं वो पैत्रे इस्तमाल करते हैं ऐसा क्यूं होता है ऐसा जन्म कुंडली में कौन सा योग होता है जिसकी वज़से एक भले इंसान के सा साथ में एक नेक इंसान के साथ में ऐसा होता है मित्रों जन्म कुंडली में एक ऐसा योग होता है यदि आपकी जन्म कुंडली में भी यह योग है तो आपके साथ ऐसा हो सकता है अब आपको करना क्या है इसके बारे में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं मित्रों और अपनी सतुता निकालने के लिए वे कोई भी पेत्रा चल सकते हैं तो मित्रों ऐसे लोगों से हमेसा सावधान रहना चाहिए और अपना जो कर्म हम कर रहे हैं वो कर्म करते रहने चाहिए बगवान स्री खृष्णु भी कहते हैं कि कर्म केजा फल के इच्छा मत कर अब बात करते हैं इस योग के बारे में जन्म कुंडली के छट्टे भाव को देखना है ये जन्म कुंडली का छट्टा भाव है आपकी जन्म कुंडली में इस भाव को देखिए इस भाव को छट्टा भाव कहते हैं सस्टम भाव कहते हैं इ ये जन्म कुंडली का लगन भाव है यदि इस भाव का स्वामी जो है वो इस भाव में बैटा हो या फिर पंचम भाव में बैटा हो ये जन्म कुंडली का पंचम भाव है पांचवा भाव है जन्म कुंडली के छटे भाव का स्वामी यदि लगन भाव में हो या पांचवे भ होते हैं तो मित्रों यह इस तरह से देखेंगे अब जन्म कुंडली में इस भाव में एक नंबर से लेकर 12 नंबर का कोई भी संक्या हो सकता है तो एक नंबर या आठ नंबर हुआ तो इस भाव का स्वामी जो है वह मंगल ग्रह होगा दो नंबर या साथ नंबर हुआ तो इस भाव का स्वामी सुक्र ग्रह होगा तीन नंबर या चे नंबर लिखा है तो इस बाव का स्वामी गुरुग्र होगा दस नंबर या 11 नंबर इस बाव में लिखा है तो इस बाव का स्वामी सनिग्र होगा अब यह तो हो गई इस बाव के स्वामी यानि इस बाव का स्वामी आपको बता दिया कि जो नंबर लिखा है उसके अनुसार इस कर्तित हो सकता है यानि आपके सत्रु अत्यादिक हो सकते हैं ़े अपको मैं एक ही बात कहूंगा आपके भी अ चाने या बुरा करने से कुछ भी नहीं होने वाला है तो मित्रो यह जानकारी थी इस वीडियो के बारे में जो मैंने आपको दी मेरे द्वारा दी गई जानकारी से आप अवस्य संतुष्ट होंगे तो इस वीडियो को लाइक करना अपने मित्रों के साथ सेयर करना फिर मिलें नहीं जानकारी लेकर धन्यवाद